Hi everyone, how are you? I hope you are doing fine. तो welcome to our next video. आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं वोकेबलरी और प्रोनाउंसिएशन के बारे में। इंग्लिश पढ़ना, बोलना, लिखना बहुत आसान होता है, बट जब हम पढ़ना शुरू करते हैं ना, किस वर्ड को क्या स्पेल करना है, क्या प्रोनाउंस करना है, ये मेजर प्रॉब्लम होती है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। किस वर्ड को क्या पढ़ना चाहिए, बहुत बार बहुत से लोग गलत प्रोनाउंस कर जाते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कुछ मोस्ट कॉमन ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें कुछ लेटर्स साइलेंट हो जाते हैं और एक्चुअली में वो क्या होते हैं और उन्हें क्या प्रोनाउंस करना चाहिए, चलिए देखते हैं। तो कुछ ऐसे लेटर्स होते हैं जिन्हें हार्ड लेटर्स कहते हैं, जैसे कि बी, डी, एच, पी, ऐसे लेटर्स को हार्ड लेटर्स बोला जाता है। और यूजुअली अक्सर जब ये किसी वर्ड में यूज़ होते हैं तो इन लेटर्स को साइलेंट कर दिया जाता है, मतलब कि नेग्लेक्ट कर देते हैं, इनका प्रोनाउंसिएशन नहीं करते, इनका उच्चारण हम नहीं करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, किस लेटर से कौन से वर्ड साइलेंट होते हैं, क्या पढ़ना चाहिए, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला लेटर है हमारा बी। कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें बी साइलेंट होता है, चलिए देखते हैं। क्लाइंब, देखिए मैंने बी को अंडरलाइन किया हुआ है, C L I M B, इसे क्लाइंब नहीं पढ़ते, बी को साइलेंट कर देना है। क्या पढ़ना है इसे? क्लाइंब पढ़ना है, क्लाइंब। कॉम्ब नहीं पढ़ते, कॉम होता है, C O M B, comb नहीं कॉम पढ़ेंगे। C R U M B S, crumbs नहीं पढ़ेंगे, क्रम्स पढ़ते हैं। और आई होप ये शायद आपके लिए एकदम नया हो, डी ई बी टी, इसे मोस्ट ज़्यादातर लोग इसे डेप्ट पढ़ते हैं, बट आज जान लीजिए इसे डेप्ट नहीं पढ़ते, इसमें बी साइलेंट होता है और इसे डेट पढ़ते हैं। याद रखिएगा D E B T, डेप्ट नहीं डेट होता है। इसके बाद थंब, ये भी बहुत लोग गलती बोलते हैं, थंब एक्सप्रेशन बोलते हैं कि थंब इंप्रेशन दीजिए, थंब नहीं होता, थंब होता है, थम, बी साइलेंट थंब बोल रहे हैं। और टोम्ब नहीं होता, टॉम्ब होता है, टॉम, ठीक है। तो आई होप किस लेटर्स में बी साइलेंट होते हैं आपको पता चल गया। और भी वर्ड्स होते हैं जैसे बी के लिए और भी वर्ड्स होते हैं, जैसे डाउट, स्पेलिंग में बी तो आता है बट बी क्या हो जाता है, साइलेंट हो जाता है, ठीक है। तो इसे डाउट पढ़ते हैं, डाउट नहीं, बी इसको साइलेंट कर देंगे, ब प्रोनाउंस नहीं करेंगे, सिर्फ डाउट पढ़ेंगे। आई होप बी वाला आपको समझ में आ गया। आप सी की तरफ बढ़ते हैं, किस लेटर में सी साइलेंट होता है? तो नंबर वन है हमारा एक्वायर। देखिए मैंने सबको अंडरलाइन किया हुआ है, सी साइलेंट है, सी का प्रोनाउंस नहीं है, क्यू आता है, एक्वायर। फिर हम साइंस पढ़ते हैं, तो साइंस में भी सी क्या हो जाता है, साइलेंट हो जाता है। घरों में हम कैची यूज़ करते हैं, सीजर, सीजर में देखिए सीजर में भी सी, और ये भी अधिकतर लोग गलत पढ़ देते हैं, इसको फैसिनेट पढ़ देते हैं, नहीं, सी साइलेंट होता है, इसे फैसिनेट पढ़ते हैं। क्या बोलेंगे? फैसिनेट।
आई होप समझ में आई आपको बात। इसके बाद डी, <clears throat> सबसे ज़्यादा साइलेंट डी होता है, एच होता है और पी। इसके आपको ज़्यादातर वर्ड्स मिलेंगे जो साइलेंट होते जाते हैं। मोस्ट सबसे ज़्यादा साइलेंट वाले वर्ड्स आपको डी ही मिलेंगे। क्यों मिलते हैं? क्योंकि डी एक हार्ड लेटर है और अधिकतर वर्ड्स में हम डी का प्रोनाउंस क्या कर देंगे, नहीं करेंगे, उसे नेग्लेक्ट कर देते हैं। H A N D S O M E, handsome, handsome नहीं होता, इसे हैंडसम पढ़ते हैं। डी को साइलेंट कर देना है, हैंडसम। फिर सैंडविच नहीं होता, एक्चुअली में ये सैंडविच होता है। और जब हम ए बी सी डी पढ़ना शुरू करते हैं, स्टार्टिंग में जब एल के जी यू के जी में हम वीक्स के नेम पढ़ने लगते हैं ना, डेज ऑफ वीक, तो हमें पढ़ाया क्या जाता है संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे। नहीं, वेडनेसडे नहीं होता है, एक्चुअली में इसे हम वेंसडे पढ़ते हैं। ज की साउंड आता है तो इसमें डी को साइलेंट कर देंगे, तो आप जिसे वेडनेसडे बोलते थे अब से आप करेक्ट कर लीजिए, उसे बोलते हैं वेंसडे। क्या बोलेंगे? वेंस, वेंसडे। इसके बाद आता है ग्रैंडसन। एक्चुअली में ग्रैंडसन नहीं, ग्रैंडफादर, ग्रैंड मदर नहीं होता, ग्रैंड होता है। डी को साइलेंट कर देंगे। ऐसा नहीं है इस, इस केस पे बस आप ग्रैंडसन भी बोलेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सही है। बट अगर आपको और फॉर्मली बोलना है और आप अच्छा बोलना चाहते हैं, टेक्निकली और अच्छा होना चाहते हैं इंग्लिश में, तो आप ग्रैंडसन बोलिए, ग्रैंड मदर बोलिए, ग्रैंडफादर बोलिए, ग्रैंड भी बोलेंगे तो सही है, बट डी को साइलेंट कर देंगे तो और बेहतर लगेगा और आप टेक्निकली साउंड हो जाएंगे इसमें। और इसके बाद आता है लेज़र, इसमें भी डी साइलेंट है और ये ज का साउंड देता है, जी यहाँ पे, तो ये हो गया आपका लेज़र। चलिए नेक्स्ट आते हैं साइलेंट जी। किसमें जी साइलेंट होता है? जी भी बहुत से लेटर्स, बहुत से वर्ड्स में जी लेटर साइलेंट होता है। देखिए कौन से लेटर्स वर्ड्स हैं। अलाइन, इसे अलाइन नहीं पढ़ते, इसे अलाइन पढ़ते हैं। A L I G N, align पढ़ेंगे, इसमें जी साइलेंट है। फॉरेन मतलब विदेश, इसमें भी देखिए जी साइलेंट है। और एक बात और मैं छोटी सी ट्रिक बता देता हूँ, अगर जी के बाद, याद रखिएगा, जी के बाद अगर एन आता है डायरेक्टली, अगर कोई वर्ड जी से स्टार्ट होता है और उसके जस्ट बाद एन आ जाए, देखिए जैसे इसमें G N A W, G N A S H, तो उसमें जी को हम साइलेंट कर देते हैं हमेशा। जी एन ए डब्ल्यू ना, इसे क्या पढ़ेंगे? ना। G N A S H gnash, इसे पढ़ते हैं नैश। मतलब पता है आपको? चलिए बता देता हूँ मैं। ना का मतलब होता है किसी चीज़ को कुतरना, चूहे कुतरते हैं ना तो उसे ना बोलते हैं। किसी चीज़ को दांतों से कुतर देना उसको बोलते हैं ना। और नैश का मतलब होता है किचकिचाना, मतलब दांत ऐसे किचकिचाते हैं ना, उसे नैश बोलते हैं।
इसके बाद होता है एच। मोस्ट कॉमन लेटर है, जिस अधिकतर ऐसा लेटर है जो अधिकतर वर्ड्स में साइलेंट हो जाता है। तो आपने बहुत से पढ़े हैं, ऑनेस्ट है, आवर है, एयर है, कुछ अलग देखते हैं। सबसे पहला है एक, ए सी एच एच नहीं पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे, एच इसमें साइलेंट है। फिर कॉयर, कॉयर का मतलब पता है आपको? नहीं, चलिए बताता हूँ मैं। कॉयर का मतलब होता है भजन गाने वालों की मंडली। जब कुछ लोग आपस में एक ग्रुप में खड़े होकर भजन गाते हैं, वो चर्च हो या टेम्पल हो, तो उसे कॉयर बोलते हैं। फिर इसे आवर पढ़ेंगे, ऑनेस्ट, ये वर्ड्स आपके सामने आ चुके हैं। ये इसमें भी आपको ये बात इंटरेस्टिंग लगेगी, एक्चुअली में G H O S T ghost नहीं होता, गोस्ट होता है। याद रखिएगा, एच साइलेंट होता है, घोस्ट नहीं गोस्ट पढ़ते हैं इसे। टेक्नोलॉजी, इसमें भी एच आपका क्या होता है, साइलेंट होता है। इसके बाद है कॉरस। कॉरस उन लोगों को कहते हैं, आपने देखा होगा कि जब बहुत सी मूवीज़ वगैरह या आपने सिंगिंग सिंगिंग प्रोग्राम्स देखे होंगे तो सिंगर गाना गाता है और उसके पीछे बहुत से लोग खड़े होते हैं जो उसको रिपीट करते हैं उसके बातों को। तो उस जो ग्रुप होता है, सिंगर के पीछे जो ग्रुप खड़ा होता है ना, जो ग्रुप खड़ा होता है उनको रिपीट करता है सिंगर के गाने को, जो लिरिक्स सिंगर गा चुका होता है उसे रिपीट करता है, उस ग्रुप को बोलते हैं कॉरस। और नेक्स्ट वर्ड है कैओस। कैओस का मतलब बवाल होता है। जब बहुत बड़ा कोई हंगामा हो जाए, शोर शराबा बवाल होने लगे, तो उस वर्ड को बोलते हैं कैओस। एच इसमें भी साइलेंट होता है, कैओस पढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा साइलेंट के। के तभी साइलेंट होता है जब के के बाद एन आए। याद रखिएगा, अगर कोई वर्ड के से स्टार्ट होता है और उसके जस्ट बाद एन आ जाए तो वहाँ पे के हम साइलेंट पढ़ देते हैं। बहुत से वर्ड आप जानते हैं, नॉलेज, नो, नी, नील, बहुत से वर्ड्स हैं, नॉलेज, नी, नैक, बहुत सारे वर्ड्स हैं। तो ये याद रख लीजिए, मैंने तीन ही लिखा, और भी वर्ड्स हैं। सीधा सा सिंपल सा फंडा है, अगर कोई वर्ड के से स्टार्ट होता है और उसके जस्ट बाद अगर एन आए तो के को साइलेंट कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं साइलेंट एन। कौन से वर्ड में एन साइलेंट होता है? तो हमारा पहला वर्ड है हमारे पास ऑटमन। इसे ऑटमन नहीं पढ़ते, इसे ऑटम पढ़ते हैं। कॉलमन नहीं पढ़ते, कॉलम पढ़ते हैं। और इसको डैम पढ़ते हैं, D A M E, damn. Word सुना है? मूवीज़ वगैरह देखते होंगे आप, इंग्लिश मूवीज़, तो उसमें बोलते हैं एक्सेस गॉड डैम इट, मतलब धत तेरी की, गॉड डैम it, damn it. या डैम का मतलब सच भी होता है, जैसे लोग बोलते नहीं है बिल्कुल सच बात है, इट्स डैम ट्रू। फिर है साइलेंट पी। पी के बारे में ही बता दूं, अगर पी कोई लेटर पी से शुरू होता है और अगर उसके बाद एस आ जाए, मोस्ट केसेस में, और भी होते हैं जिनमें पी साइलेंट होता है, but most of the cases अगर पी से कोई वर्ड स्टार्ट होता है और उसके जस्ट बाद एस आ जाए तो पी को हम साइलेंट कर देंगे। जैसे साइकोलॉजी या साइकेट्रिस्ट, ऐसे बहुत से वर्ड आते हैं। फिर एक और वर्ड है हमारा न्यूमोनिया। न्यूमोनिया की स्पेलिंग क्या होती है लर्न कर लीजिए, P N E U M O N I A, pneumonia. और इसमें हमारा पी क्या होता है, साइलेंट होता है। ये इसे क्या पढ़ते हैं? सभी लोग रिसिप्ट पढ़ते हैं, बट आज जान लीजिए ये रिसिप्ट नहीं होता है, रिसीट होता है। एक बात मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा मजाक लगेगा आपको, ये बता देता हूँ। इंडिया में आप मिस प्रोनाउंस करना मतलब आप बहुत बड़ा पाप कर रहे हैं। अगर आप किसी चीज़ को मिस प्रोनाउंस कर देते हैं तो लोग आपको ऐसे देखेंगे क्या गंवार आदमी है यार, इसे इंग्लिश पढ़ने नहीं आ रहा। तो इसे एक्चुअली में रिसिप्ट नहीं पढ़ते, इसे रिसीट पढ़ते हैं, ठीक है, याद रहेगा। रिसिप्ट नहीं, रिसीट, पी इसमें साइलेंट होता है। आई होप ये आपके लिए नया होगा। इसके बाद साइलेंट यू, किस वर्ड्स में यू साइलेंट होता है? तो हमारे पास पहला वर्ड है हमारा बिस्किट। बहुत से लोग बिस्कुट पढ़ते हैं, नहीं बिस्कुट नहीं होता भैया, बिस्किट होता है। और एक बात और जान लीजिए, बिस्किट की हिंदी बिस्कुट नहीं होती। बहुत से जगह पढ़ा दिया जाता है कि इंग्लिश में बिस्किट बोलेंगे और जब हिंदी में लिखेंगे तो बिस्कुट लिखेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। बिस्किट है, बिस्किट ही होता है, हम उसी फॉर्म में उसको हिंदी में भी लिखते हैं, याद रखिएगा। इसके बाद आता है सर्किट, फिर गेस, सब में यू आपका साइलेंट है। और इसके बाद आता है हमारा टंग, जीभ, इसमें भी यू हमारा क्या होता है, साइलेंट होता है। इसके बाद आता है डब्ल्यू। कौन से वर्ड्स में डब्ल्यू साइलेंट होता है, देखते हैं। ए डब्ल्यू आर वाई, तो ये इसको आवरी नहीं पढ़ेंगे, एक्चुअली में इसे एरी पढ़ेंगे। क्या पढ़ते हैं? एरी। और एरी का मतलब होता है उलट पुलट कर देना। जब किसी चीज़ कोई अच्छे से चीज़ रखी, ऑर्गेनाइज रखी, ऑर्डर, आप उसे ला के उलट पुलट कर दो, तो उस सिचुएशन, उस प्रोसेस को बोलते हैं ऑरी। फिर होता है ऑफुल, फिर है रैप, इसे डब्ल्यू। तो डब्ल्यू के बारे में भी बात बता दूं, अगर डब्ल्यू के बाद मोस्ट ऑफ द वर्ड्स में डब्ल्यू के बाद अगर आर या एच आए तो डब्ल्यू को साइलेंट कर देते हैं। जैसे write, W R I T, write मतलब लिखना, तो उसमें डब्ल्यू साइलेंट है ना, सिर्फ आर को ले रहे हैं। तो राइट, रिंकल, रॉन्ग, बहुत से वर्ड्स हैं जिसमें डब्ल्यू साइलेंट होता है। और जब हम ग्रामर में और आगे पढ़ना शुरू करेंगे, ग्रामर की वीडियो बताऊंगा, तो मैं एक वर्ड बताऊंगा W H words. W H words क्या होते हैं? जिनसे हम क्वेश्चंस करते हैं, when, where, Y. इसमें देखिए सब में डब्ल्यू आपका क्या है, साइलेंट है। आई होप इतनी बात आपको समझ में आई। हाँ, एक वर्ड और है स्वॉर्ड, इसको आप करेक्ट कर लीजिए। आज के बाद स्वॉर्ड मत बोलिएगा, सोर्ड पढ़ते हैं, डब्ल्यू साइलेंट होता है। बहुत से लोगों को मैंने खुद पर्सनली सुना है वो स्वॉर्ड पढ़ते हैं, स्वॉर्ड मत पढ़िएगा, सोर्ड पढ़ते हैं, डब्ल्यू साइलेंट होता है। और इसके बाद आता है साइलेंट टी। अब इसको तो मुझे नहीं लगता कि शायद सही पढ़ते हैं, बहुत से लोग, बहुत से नॉलेजेबल पर्सन भी इसे गलत पढ़ते हैं। आपके सामने ये वर्ड है A S T H A M A, क्या पढ़ेंगे आप? आप पहले साइट अगर आप देखते देखते ही आप पढ़ते हैं अस्थमा। एक्चुअली में अस्थमा ये होता ही नहीं है, इसे हम एजमा पढ़ते हैं। क्या? एजमा। ये ज का इसे हम पढ़ेंगे एज्म। याद रख लीजिए, अस्थमा कोई वर्ड नहीं है इंग्लिश, इंग्लिश होती है एज्म। क्या पढ़ेंगे? एज्म, याद कर लीजिए। इसके बाद है लिसन। लिसन में देखिए टी साइलेंट है। इसके बाद ये बहुत से लोग कैस्टल पढ़ते हैं, कैस्टल नहीं होता, कैजल होता है, कैजल, कैजल, टी साइलेंट है। और इसके बाद इसको क्या पढ़ेंगे? R I C O C H E T, क्या पढ़ते हैं इसे? रिक्शा पढ़ते हैं। क्या? रिक्शा, रिक्शा। और रिक्शा का मतलब पता है, जब दीवार पे आप किसी चीज़ को फेंक के मारो और वो चीज़ रिपीट आप में रिटर्न आ जाती है, बाउंस बैक करती है, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं रिक्शा। मतलब टकरा के अगर मैंने इस पर कोई चीज़ फेंकी और वो फिर से टकरा के बाउंस बैक होती है, उछल के वापस आ जाती है, तो ये प्रोसेस होता है रिक्शा। उस चीज़ को बोलते हैं रिक्शा, मतलब टकरा कर वापस आने वाली वस्तु को रिक्शा बोलते हैं। ऐसे और भी बहुत से वर्ड्स हैं, ये नहीं है कि सिर्फ इतना ही है, और भी बहुत से वर्ड्स हैं, बट ये मोस्ट कॉमन है जो हम बार-बार नॉर्मली गलतियां कर देते हैं, यूजुअली हमसे ये गलती हो जाती है। तो आई होप आज की वीडियो आपको समझ में आई है। तो फिर से बताता हूँ, दो चीज़ें, दो तीन चीज़ें जो आपके लिए एकदम नई थी, इसको डेप्ट नहीं पढ़ते, ये सारी चीज़ें शायद आप जानते हो पहले से, इसको डेप्ट नहीं पढ़ते, डेट पढ़ते हैं, इसे रिसिप्ट नहीं पढ़ते, रिसीट पढ़ते हैं, और इसको तो एकदम क्लियर कर लीजिए, अस्थमा नहीं होता, एज्मा होता है। ठीक है, तो आई होप आज की वीडियो आपको समझ में आई। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली फर्दर वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।